Good morning third class. बेटा, हम लोगों ने EVS में चैप्टर नंबर 15 की रीडिंग की थी। चैप्टर नंबर 15 था हमारा टेक्सटाइल्स के बारे में, है ना? हमने कपड़े के बारे में जाना था। अलग अलग कपड़े जो मैन पहनते हैं या विमेंस पहनती है, कपड़ों को कलर कैसे किया जाता है, कपड़े के जो धागे आते हैं, जो रेशे होते हैं, वो कैसे बनते हैं, ये सारी चीज़ें हमने इस चैप्टर में पढ़ ली थी। तो अभी इस वीडियो में मैं आप लोगों को इसके वर्ड मीनिंग्स और इसका एक्सरसाइज पार्ट डिस्कस कर कर दूँगी, जिससे कि आप लोगों को काम वर्क में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी और उसमें मैं आपको पीडीएफ भी सेंड कर दूँगी तो उसमें से देखकर आप लोग अपना वर्क कंप्लीट कर सकते हैं। तो हमारा चैप्टर नंबर फिफ्टीन कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है? तो सबसे पहले वर्ड मीनिंग्स देख लेते हैं। ये देखिए, ये है इस चैप्टर के वर्ड मीनिंग्स। फाइबर मतलब रेशा, डाई मतलब रंग, रील मतलब जो चरखी होती है उसे हम रील कहते हैं, वीविंग यानी बुनाई, अनस्टिच्ड मतलब बिना सिला हुआ, टेक्सटाइल मतलब कपड़ा या फिर वस्त्र, और एम्ब्रॉयडरी यानी कढ़ाई। ठीक है, जो हम लोग सुई और धागे से जो कढ़ाई करते हैं वो। तो ये हो गया। अब बात करते हैं हम इसके एक्सरसाइज पार्ट की। फर्स्ट है टिक द करेक्ट ऑप्शन. इसमें फर्स्ट पूछा गया है which of the following are natural fibres. इनमें से कौन से नेचुरल फाइबर्स हैं, कॉटन, वूल या बोथ। तो हमें पता है जो भी प्लांट और एनिमल से मिलते हैं वो नेचुरल फाइबर्स होते हैं। तो कॉटन हमें प्लांट से मिलता है, वूल हमें शीप से मिलता है जो कि एक एनिमल है। तो ये दोनों ही नेचुरल फाइबर है, इसलिए हमने बोथ पर टिक किया, बोथ मतलब दोनों। सेकंड है in India dhoti is weared by. India में धोती कौन पहनता है, मैन, वुमेन या दोनों? तो धोती मैन पहनते हैं। थर्ड है dash is obtained from sheep. Sheep से क्या मिलता है हमें, वूल मिलता है या कॉटन मिलता है या कुछ नहीं मिलता? तो शीप से हमें वूल मिलता है। फोर्थ है which of the following is not an unstitched dress. इनमें से कौन सा बिना सिला हुआ ड्रेस नहीं है? तो साड़ी तो बिना सिली हुई होती है, धोती भी बिना सिली हुई होती है, लेकिन कमीज़ सिली हुई होती है, तो हमने कमीज़ को टिक किया। फिफ्थ है dash is famous for tie and dye saris and dupattas. कौन फेमस है, गुजरात, राजस्थान या Haryana? Tie and dye saris and dupatta, तो वो है राजस्थान। राजस्थान फेमस है टाई एंड डाई के लिए। नेक्स्ट है फिलिंग द ब्लैंक्स. फर्स्ट है nylon, rayon and polyester are dash fibres. तो ये कैसे फाइबर्स हैं? ये सिंथेटिक फाइबर्स है, यानी कि आर्टिफिशियल फाइबर्स है जो कि इंसान खुद बनाता है, नेचुरल फाइबर्स नहीं है ये, है ना। नेक्स्ट है dash is the national dress of Indian women. Indian women के नेशनल ड्रेस क्या है? तो वो है साड़ी। थर्ड है तरंगा और Kasaba are the dresses wear by dash women. ये ड्रेसेस कहाँ की औरतें पहनती है? तो वो है कश्मीरी वुमेन, ठीक है, कश्मीर की औरतें पहनती है। फोर्थ है the dupatta is called the odhni in. Dupatta को ओढ़नी कहा जाता है कहाँ पर? तो वो है राजस्थान और गुजरात में। फिफ्थ है dash printing is done with wooden blocks. Wooden block से कौन सी प्रिंटिंग की जाती है? तो वो है ब्लॉक प्रिंटिंग, जिसमें हम लकड़ी को लेते हैं, लकड़ी पे डिज़ाइन बनी होती है, उसको हम कलर में डालते हैं और फिर कपड़े पर लगाते हैं, तो कपड़े पर डिज़ाइन आ जाती है, ठीक है। तो इसका आंसर होगा ब्लॉक प्रिंटिंग।
नेक्स्ट है ट्रू एंड फॉल्स। इसमें फर्स्ट पूछा है a dhoti is stitched piece of cloth. Dhoti जो है वो सिला सिला हुआ कपड़ा होता है, तो ये फॉल्स है क्योंकि वो सिला हुआ कपड़ा नहीं होता है, वो अनस्टिच्ड होता है। अनस्टिच्ड मतलब बिना सिला हुआ। नेक्स्ट है turbans are used by man. जो पगड़ी होती है, जो टर्बन्स होते हैं वो मैन यूज़ करते हैं, तो ये ट्रू है। नेक्स्ट है a beautiful pattern is found when the knot is opened in tie and dye. Tie and dye में हम क्या करते हैं, एक गांठ बांधते हैं और उसको कलर में डालते हैं, फिर जब उस गांठ को खोलते हैं तो क्या होता है, एक अच्छा सा पैटर्न बन जाता है ना, एक अच्छी सी डिज़ाइन बन जाती है, तो ये है ट्रू। फोर्थ है yellow colour is made from Harshringar flowers. Harshringar flower को यूज़ करके हम लोग येलो कलर यूज़ करते हैं, तो ये गलत है, इससे तो ऑरेंज कलर बनता है। येलो कलर किससे बनता है, हल्दी से बनता है, है ना। फिर फिफ्थ है block printing can be done by machines. Block printing हम मशीन से करते हैं, तो ये रॉन्ग है, इसके लिए तो हम वुडन ब्लॉक्स यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है answer the following question. First question इसमें पूछा है what are natural fibres, how we get these fibres. Natural fibres क्या होते हैं और हमें ये फाइबर्स कैसे मिलते हैं, तो यहाँ हमने इसका आंसर लिख रखा है fabrics that we got from plants and animals are called natural fibres. यानी ऐसे फैब्रिक्स जो हमें प्लांट्स और एनिमल्स से मिलते हैं उन्हें हम नेचुरल फाइबर्स कहते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें पूछा था how we get these fibres, हमें ये फाइबर्स कैसे मिलते हैं, तो हमने लिखा कि इसमें क्या होता है, पूरा बनने के लिए उसमें हम इन्वॉल्व होता है गिनिंग, डाइंग, इस तरह के कई प्रोसेसेस। सेकेंड है what do you understand by tie and dye. Tie and dye क्या होता है, तो हमने लिखा in tie and dye process some portion of the cloth are rubbed with wax and tied into knot. तो क्या होता है, कपड़े का थोड़ा सा भाग उसमें हम लोग वैक्स लगाते हैं और उसको गांठ बांध देते हैं, ठीक है। फिर क्या करते हैं, it is then dyed and dried. फिर हम उस पर कलर छिड़कते हैं और फिर उसको सुखाते हैं और फिर जब हम उसको खोलते हैं तो एक सुंदर सा पैटर्न बना हुआ रहता है। थर्ड है what is block printing. Block printing क्या होता है, तो आंसर लिखा हमने in block printing wooden block is dipped in colours and then pressed on to the cloth to make different patterns. Block printing में क्या होगा, वुडन ब्लॉक्स हम लेते हैं, ठीक है, उसको कलर में डालते हैं और फिर उसको क्लोथ में प्रेस करते हैं तो उससे डिफरेंट पैटर्न्स बन जाते हैं। फोर्थ है what are synthetic colours, how are they made. Synthetic colours क्या होते हैं और वो कैसे बनते हैं, तो हमने लिखा आर्टिफिशियल डाइस को हम सिंथेटिक कलर्स बोलते हैं और वो केमिकल्स से बनते हैं, ठीक है, केमिकल्स यूज़ करके बनते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन है what is embroidery. Embroidery क्या होती है, हमने आंसर लिखा embroidery is a method of creating patterns on a cloth with the help of needle and colourful threads. Embroidery एक तरीका है जिसमें कि हम पैटर्न बनाते हैं क्लोथ के ऊपर, कपड़े के ऊपर, क्या यूज़ करके, नीडल यानी कि सुई एंड कलरफुल थ्रेड्स यानी कि रंग बिरंगे धागे, यानी रंग बिरंगे धागे और सुई की मदद से एक कपड़े के ऊपर हम लोग पैटर्न बनाते हैं यानी कि डिज़ाइन बनाते हैं, उसको हम कहते हैं एम्ब्रॉयडरी, ठीक है।
तो ये हो गए हमारे क्वेश्चन आंसर। तो इस तरह हमारा चैप्टर नंबर 15 कंप्लीट हो गया है। तो मैंने आपको इसमें वर्ड मीनिंग्स और इसका पूरा एक्सरसाइज बता दिया है। ये पूरा वर्क आप लोग अपने नोटबुक्स में कंप्लीट कर लेना। कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं हमारी क्लासेस में। मिलेंगे फिर अपने नेक्स्ट क्लास में। Till then bye, take care.